हेलो फ्रेंड्स मैं आपके लिए आज न्यू स्टोरी लेकर आई हूँ जो आपके दिल को छू लेने वाली कहानी है चलिए ये दिल छू लेने वाली स्टोरी को सुनते हैं एक बार की बात है एक बार एक अधियापक एक संपन पडिवार के सिसे के साथ कहीं जा रहे थे मज़ा आएगा अब उसको तो मज़ाख सुझ रहा था लेकिन गुरू जी ने कहा कि नहीं गरीब इनसान के साथ इस तरह का बंधा मज़ाख ठीक करना ठीक नहीं है उसने कहा क्यों ना हम इन जूतों में कुछ सिक्के डाल दे और देखे कि इसका इस गरीब मज़़ूर पर क्या परभाव परता है उन्होंने ऐसा ही किया जैसे ही मज़़ूर अपना काम करके लोटा और उसने एक पाउ अपने जूते में डाला तो उसको कुछ कठोर सा महसूस हुआ उसने अंदर हाथ डाला तो उसको कुछ सिक्के दिखाए दिया वो थोरा आश्चर में पड़ गया आसपस किसी को देखा तो कोई भी नहीं दिखाए दिया वापस उसने दूसरे पैर अपने जूते में डाला और वापस उसको उसमें कुछ सिक्के दिखाए दिये अब दोनों जूते में सिक्कों को उसने अपने हातों में रखा और प्रभू की तरह भी सरा किया है प्रभु पता ने किस बले मनुश्य ने ये सिक्के मेरे जूते में छुपाए हैं लेकिन जिसने भी छुपाए हैं उसको मेरी दूआ है ताकि इन पैसों से अपने बच्चे और पत्नी के लिए कुछ खाना और दवाईया ला सको और इतना बोल कर वह चला गया इस बात को सिस् से पूछा कि अब तुम मुझे बताओ कि तुम्हें कैसा महसूस हुआ तुम्हारी पहले वाली मजा क्या मेरी या तरीका तो उसने कहा कि गुरी जी मैं आप से छमा चाता हूं और मुझे समझ आ गया कि सची खुशी किस चीज में है जब हम किसी की मजा कुराते तो हमें कु अदर हमें पता है कि हमने उस इंसान की मदद की है यही सची खुशी है जब हम दूसरों को खुशी देते हैं तो हमें सची खुशी मिलती है इसी तरह खुशी आप बाटते रहे लोगों की मदद करते रहे और दान करते रहे जिसके भी आप काबिल हो जितना भी आप से बन पड़े, दान करे लेकिन दान जरूर करे, इसका मतलब यह नहीं है कि आपको कमपल सरी या अनिवार रूप से इतने रूपे दान करने ही चाहिए, प्योंकि हर किसी की जरूरत अलग-अलग हो सकती है, अगर आप किसी को पैते का दान नहीं कर सकते हैं, तो कम से कम चीजों का दान तो करी सकते हैं मुझे पूरी उम्मीद है कि यह हर टेचिंग स्टोरी आपको जरूर अच्छी लगी होगी आपका कीमती समय देने के लिए दिल से सुख्रिया और फ्रेंट मेरी यह स्टोरी आपको कैसी लगी कमेंट्स में बताईएगा और मेरे चैनल को लाइक सबस्क्राइब जरूर से जरूर करिएगा थैंक यू थैंक यू सो मच मेरी स्टोरी सुनने के लिए